Ram Ram Bhai Logo, मैं थारा भाई जीतू और तुम सब देख रहे हो Jeetu Beats. तो भाई लोगों, आज की वीडियो में एक बहुत ही महत्वपूर्ण मुद्दे पे बात करने वाले हैं और वो ये कि Music Production के लिए स्टूडियो headphone अच्छे हैं या फिर स्टूडियो Speaker अच्छे हैं। और ये बात मैं क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि एक भाई ने मेरे को मेल भेजा था कि भाई पंद्रह हज़ार से नीचे मेरे को बढ़िया Studio Monitor Speaker बता दो, है ना, पंद्रह हज़ार रुपये से नीचे में कौन से बढ़िया वो बता दो। तो आज ये वीडियो में भाई साहब डाउट सारे क्लियर कर दूंगा मैं कि headphone लेने चाहिए या फिर Speaker लेने चाहिए, कौन से लेने चाहिए। देखो अगर ये चीज़ नहीं देखी ना तो गलती से अगर Speaker ले लिया या गलत headphone ले लिया तो फिर भाई फंस जाओगे, पैसे बर्बाद कर दोगे। तो ये एक बार पूरी वीडियो देख लो, उसके बाद तुम्हें जो लेना वो ले लेना। देखो सबसे पहली बात ये, मुझे वीडियो क्यों बनाने की जरूरत पड़ी, क्योंकि उस भाई ने पूछा कि भाई पंद्रह हजार से नीचे के Studio Speaker बता दो मेरे को कौन से अच्छे हैं। तो भाई सबसे पहली बात इससे जो तुम्हारे दिमाग में बैठती है वो ये कि अगर भाई का बजट पंद्रह हज़ार रुपये है, इसका मतलब भाई लो बजट पे है, भाई के टाइट है, थोड़ा बजट टाइट है, मतलब पैसे नहीं है। तो भाई अगर Speaker ले रहे हो, Studio Speaker अगर ले रहे हो और वो भी पंद्रह हज़ार से नीचे के, तो भाई प्रॉब्लम जिंदगी की सोल्व नहीं होगी, प्रॉब्लम और बढ़ जाएगी। क्यों बढ़ जाएगी? क्योंकि मैं मान के चल सकता हूं कि अगर पंद्रह हज़ार से नीचे के चाहिए तो होम स्टूडियो है, होम में काम में लोगे, घर पे कहीं अपने कोई एक कमरे को स्टूडियो बनाने की कोशिश कर रहे हो। और भाई सबसे बुरी बात Speaker की यह है कि चाहे वो कम बजट के लो, चाहे हाई बजट के लो, चाहे महंगे से महंगे बढ़िया से बढ़िया Speaker दुनिया के ले लो, लेकिन अगर रूम जो है वो अकाउस्टिकली ट्रीटेड नहीं है तो कोई भी Speaker बढ़िया साउंड नहीं देगा, सब घटिया साउंड देंगे, मिक्सिंग मास्टरिंग कुछ भी नहीं कर पाओगे, Speaker एकदम बेकार है अगर रूम अकाउस्टिकली अच्छा ट्रीटेड नहीं है। और रूम को अच्छी तरीके से अकाउस्टिकली अगर ट्रीट करना चाहते हो मेरे भाई तो उसमें बड़ा खर्चा आता है, पंद्रह हज़ार से तो बहुत ज़्यादा आएगा, तीस चालीस पचास हज़ार लाख लाख रुपए तक खर्चा आ जाता है उस चीज़ में, है ना। थोड़ा बहुत भी ट्रीट करोगे तो भी तीस चालीस हज़ार रुपये खर्चा आ जाएगा। तो उस भाई का अगर बजट ही, मतलब पूरा बजट ही मॉनिटर Speaker खरीदने का बजट ही मेरे भाइयों अगर पंद्रह हज़ार है तो वो कैसे ट्रीट कर पाएगा भाई? अगर वीडियो देख रहे हो तो समझो इस बात को कि पंद्रह हज़ार में Speaker तो ले आओगे, लेकिन अगर रूम को ट्रीट नहीं किया भाई तो वो Speaker कोई काम के ही नहीं है, क्योंकि वो जो साउंड प्रोड्यूस करेंगे वो साउंड सही होगा ही नहीं, तुम्हें सही सुनाई नहीं देगा, तुम जो सुनना चाहते हो वो तुम्हें सुनाई नहीं देगा। क्योंकि समस्या क्या होती है, मॉनिटर जो Speaker होते हैं वो बेस प्रोड्यूस करते हैं, बेस फ्रीक्वेंसी, हाई फ्रीक्वेंसी, कई सारी कई सारी फ्रीक्वेंसी वो प्रोड्यूस करते हैं। और वो फ्रीक्वेंसी क्या होती है, अपने कमरे की दीवारों से टकरा टकरा के अपने कानों में आती है, तो वो आपस में भी टकराती है, दीवारों में टकराती है, आपस में टकराती है, तो उससे कैंसिलेशन भी फ्रीक्वेंसी का हो जाता है, यानी कई फ्रीक्वेंसी तुम्हें अपने कमरे में सुनाई नहीं देगी। तो उस कमरे को उस कमरे के हिसाब से ट्रीट करना पड़ेगा पूरा अकाउस्टिकली, उसके बाद ही Studio Monitor बढ़िया रिजल्ट देंगे, नहीं तो बढ़िया रिजल्ट नहीं देंगे। और जो कि मैं मान सकता हूँ कि अगर कोई पंद्रह हजार से नीचे का मुझे पूछ रहा है Speaker, तो वो उसको ट्रीट करने की पोजीशन में इस टाइम पे नहीं है, क्योंकि उसका बजट टाइट है। तो भाई उससे अच्छा है कि अगर तुम सस्ता Studio Monitor खरीदना चाहते हो या फिर थोड़ा महंगा भी बीस हज़ार पच्चीस हज़ार का भी, उससे अच्छा है कि एक अच्छा headphone खरीद लो। क्योंकि headphone में सबसे बढ़िया बात जो है वो ये कि headphone में कमरे का कोई रोल नहीं रहता है। Headphone हम अपने कान पे लगाएंगे तो इस कमरे में से साउंड कर रहा है जो उसकी ट्रीटेड बिल्कुल भी नहीं है, दूसरा एकदम ट्रीटेड है उसमें भी वैसा ही साउंड करेगा, यानी कि रूम का बीच में से हिस्सा ही हट गया कि भाई ट्रीटमेंट कराने की कोई जरूरत है नहीं। तो उस पर मिक्सिंग मास्टरिंग जो भी करना चाहो वो कर सकते हो। तो जितने रुपए, पंद्रह हजार रुपए लगभग जो खर्च करना चाहते हो अपने स्पीकर पे, उसकी जगह एक अच्छा तेरह चौदह पंद्रह हज़ार का headphone लेके आओ। समस्या क्या होती है, लोग देखते हैं कि यार पंद्रह हज़ार रुपये का headphone लाऊंगा मैं, इतने में तो स्पीकर लेके आ जाऊंगा। स्पीकर में भाई तुम वो नहीं सोच रहे हो कि स्पीकर को सही साउंड कराने के लिए भी बहुत खर्चा करना पड़ेगा, वो नहीं देख रहे हो। ऐसे लाके स्पीकर रख दोगे कोई काम के नहीं है, वेस्टेज है, मनी पूरी खराब हो जाएगी तुम्हारी। मैं सच बता रहा हूँ, कोई सा भी लेके आओ, चाहे सस्ता लाओ चाहे महंगा लाओ। मैं एक चीज मानता हूँ कि जो गियर है वो इतना मैटर नहीं करता है, लेकिन अगर अच्छा थोड़ा साउंड कराना है, अच्छे मिक्सिंग करनी है, अच्छा करना है, तो थोड़ा सा एक ठीक ठाक चीज लेके आनी पड़ेगी। Studio Monitor अगर ठीक ठाक लेने जाओगे, यानी कि बढ़िया वाले साइड में जाओगे, तो वो चालीस पचास हज़ार साठ हज़ार रुपये तक लग जाएंगे उनके, है ना। लेकिन जो headphone है उनकी सबसे अच्छी बात यह है कि ठीक headphone जो कि बढ़िया इंडस्ट्री लेवल पे लोग उनको काम में ले रहे हैं और सब उनकी प्रशंसा यानी कि तारीफ कर रहे हैं, वैसे headphone तेरह चौदह हज़ार रुपये में आ जाते हैं। अब headphone में भी कई टाइप होते हैं, ओपन बैक होते हैं, क्लोज बैक होते हैं। देखो सबसे पहली बात, अगर बजट बिल्कुल टाइट है और भाई ला ही नहीं सकते, तब तो कोई सस्ता headphone लाना ही पड़ेगा, मजबूरी है, उसका कुछ नहीं कर सकते। लेकिन अगर दस पंद्रह हज़ार रुपये तक इकट्ठे कर सकते हो तो एक अच्छा headphone खरीदो। अब headphone में कौन सा खरीदें साहब, कि एक तो होते हैं जो कि ओपन होते हैं, है ना, जो ओपन एंडेड होते हैं, और एक होते हैं क्लोज बैक और एक ओपन बैक headphone. इनके ऊपर मैं एक वीडियो बना दूंगा जो headphone के बारे में बताएगी। लेकिन सबसे बढ़िया बात अभी जो बताना चाहूँगा अगर मैं शॉर्ट में, तो वो ये कि जो ओपन बैक headphone होते हैं ना, वो मिक्सिंग और मास्टरिंग के लिए ज़्यादा अच्छे होते हैं क्लोज बैक की बजाय। क्योंकि क्लोज बैक में क्या होता है, headphone मेरे पास पड़ा नहीं अभी, मेरा ऑडियो टेक्निका दिखाता मैं। क्लोज बैक में जो अपने headphone के पीछे वाला हिस्सा होता है वो पैक रहता है, है ना। तो headphone से जो आवाज़ निकल रही है वो बाहर नहीं जाएगी, और वो बाहर नहीं जाएगी तो यानी कि तुम्हारे को जो भी सुनेगा वो headphone के अंदर से सुनेगा, वो सिर के अंदर से सुनाई देगा। ऐसा शॉर्ट में समझा रहा हूँ मैं। और उसके अलावा अगर ओपन बैक यानी कि खुले headphone होते हैं, जो कि यहाँ कानों में लगा लिया है ना, इस साइड से वो खुले रहते हैं, तो उनमें से आवाज़ बाहर भी जाती है और बाहर की आवाज़ अंदर भी आती है, तो वो थोड़ा स्पीकर जैसा फील देते हैं। जो ओपन बैक headphone जो होते हैं वो स्पीकर जो Studio Monitor है उसके जैसा फील देंगे। तो मिक्सिंग में जो स्टेरियो विड्थ हम देखते हैं ना, पेन करते हैं किसी एक इंस्ट्रूमेंट को इधर, दूसरे को इधर, कोई इधर से आवाज आ रही, कोई इधर से आ रही, कोई पीछे से आ रही, कोई आगे से आ रही, तो वो एक थ्री डी जो अपने को इफेक्ट पता चलेगा ना, वो ओपन बैक headphone में ही पता चलेगा। क्लोज बैक में इतना पता नहीं चलता। क्लोज बैक में एक सेंटर्ड वॉइस आती है, एक सिर के अंदर अंदर बज रहा होता है। ओपन बैक में अपने को थ्री डी अपने कमरे में लगा यार ये आवाज इधर से आई है, इधर से ये पीछे से आई, तो वो आनंद जो है वो सिर्फ ओपन बैक में आ सकता है। लेकिन ओपन बैक की एक समस्या ये होती है headphone की कि भाई उसमें अगर कानों पे ओपन बैक headphone लगा के मैं रिकॉर्डिंग करूंगा तो उसमें से भी आवाज़ निकलती है, जो headphone में जो आवाज़ आएगी उसको वो थोड़ी थोड़ी रूम में निकालेगा, तो वो आवाज़ भी मेरी साथ में रिकॉर्ड हो जाएगी। तो जब हम वोकल रिकॉर्ड करते हैं भाइयों, तब हमको क्लोज बैक headphone की जरूरत पड़ती है, और जब हम मिक्सिंग मास्टरिंग करते हैं तो ओपन बैक सबसे बढ़िया है। अभी मैंने एक headphone मैंने ऑर्डर किया है, वो थोड़ी देर में आ जाएगा तो मैं दिखाऊंगा एक headphone. आप अगर पूछना चाहो कि भाई कौन सा लाएं, तो वो मैंने मंगाया है, उसको बहुत से लोग बहुत बढ़िया बता रहे हैं, तो देखेंगे, चला के देखूंगा, मैं टेस्ट करके देखूंगा, उसके बाद उस पर वीडियो बनाता हूँ मैं। तो भाई ये मत करो कि तुम सस्ता स्पीकर देख रहे हो कि यार ये पंद्रह हज़ार रुपये का headphone है, इसकी जगह तो मैं स्पीकर ले लूंगा, पंद्रह हज़ार में स्पीकर आ जाएगा। स्पीकर कोई काम का नहीं है भाई अगर रूम तुम्हारा अकाउस्टिकली ट्रीटेड नहीं है। और अधिकतर होम स्टूडियो में, इंक्लूडिंग मेरा होम स्टूडियो, सबका होम स्टूडियो, हम परफेक्ट ट्रीटमेंट नहीं कर सकते भाई, क्योंकि हमें उस कमरे में बनाना पड़ता है जिस कमरे में हम हमको मिल जाए जो भी घर वालों से कि भाई ये है तुम्हारा काम करने के लिए, तो उसमें उसको परफेक्ट ट्रीट कर पाना बड़ा मुश्किल है।
जो अपने प्रोफेशनल सिंगर है, बड़े बड़े सिंगर है बॉलीवुड के, हॉलीवुड के, टॉलीवुड के, जो भी, और जो बड़े बड़े स्टूडियो है वो बनते ही स्टूडियो के हिसाब से मेरे भाइयों, तो उसमें जो है ट्रीटमेंट ट्रीटमेंट बनने के साथ में ही सारा होता है। बहुत खर्चा लगता है उस ट्रीटमेंट ट्रीटमेंट पे कि साउंड उस कमरे में अच्छा साउंड करे, और तब वो वहाँ पे स्पीकर स्पीकर लगा के मस्त काम कर सकते हैं। वहाँ पे वो क्या करते हैं, अस्सी परसेंट तो अपनी मिक्सिंग मिक्सिंग मास्टरिंग सारी करते हैं अपने स्पीकर में, और बीस परसेंट चेक करते हैं headphone में कि कैसा साउंड आ रहा है। लेकिन होम स्टूडियो यानी कि अपने जैसों के स्टूडियो में ये चीज़ें बदल जाएगी बिल्कुल। अपने को बीस परसेंट तो देखना होगा स्पीकर में, अगर है तो स्पीकर, नहीं तो अधिकतर सौ परसेंट हमको headphone पे करनी चाहिए, क्योंकि headphone में जो साउंड आ रहा है वो एक्यूरेट साउंड है, वही साउंड बार बार में आएगा, चाहे वो कहीं पे भी जाके सुनो। लेकिन स्पीकर तुम एक कमरे में रख के देखना, अगर कोई स्पीकर तुम्हारे पास पड़ा है, अपने एक कमरे में रखोगे अलग साउंड आएगा, दूसरे में रखोगे अलग साउंड आएगा, क्योंकि हर कमरे की दीवारें अलग है, अलग अलग सामान पड़ा है, अकाउस्टिकली ट्रीटेड नहीं है। तो स्पीकर के पैसे बर्बाद मत करना अगर अकाउस्टिक ट्रीटमेंट बढ़िया नहीं करा पाते हो तो। इससे अच्छा है एक headphone ले लो, और headphone भी कौन सा लो, अगर ओपन बैक ले सकते हो, अगर एक ही headphone लेना है ना, एक ही के खर्चा, एक ही के पैसे हैं, तब तो क्लोज बैक लेना, क्योंकि क्लोज बैक में रिकॉर्डिंग भी कर सकोगे, रिकॉर्डिंग के टाइम पे भी पहन सकते हो और मिक्सिंग मास्टरिंग के टाइम पहन सकते हो। लेकिन अगर दो लेने के पैसे हैं तो एक तो क्लोज बैक ले लो सस्ता वाला, जो कि तेरह सौ सत्रह सौ रुपये का एक सेनाइजर का आता है, वो ले लो, वो ट्रैक करने के लिए जब अपने वोकल रिकॉर्ड करो। और वोकल रिकॉर्ड नहीं करने हैं, मिक्सिंग मास्टरिंग करनी है सिर्फ, तो फिर एक ले ओपन बैक बढ़िया headphone जो कि चौदह पंद्रह हज़ार रुपये के आता है। एक मैं दिखाऊंगा अभी, आ जाता है मेरे पास, डिलीवर हुआ नहीं अभी, थोड़ा लेट चल रहा है, तो वो आ जाएगा, वो दिखाऊंगा और उस headphone के बारे में बात करेंगे। तो भाई ये है सिस्टम कि होम स्टूडियो में तो मेरे ख्याल से आ, स्पीकर नहीं लेने चाहिए अगर अकाउस्टिक ट्रीटमेंट नहीं करा सकते हो, headphone ही लेने चाहिए, अच्छे headphone ले लो। वन टाइम इन्वेस्टमेंट है, लेकिन वो आगे तक, क्योंकि अगर मान लो स्टार्टिंग में तुमने सोचा कि यार ये headphone तो बड़ा महंगा, मैं तो ये वाला ले लेता हूँ, ये चार हज़ार में पाँच हज़ार में आ रहा है, ये वाला ले लूँ, तो उसमें होगा क्या भाइयों कि वो चार हज़ार पाँच हज़ार वाला उतना अच्छा साउंड नहीं करेगा, और वो अच्छा साउंड नहीं करेगा तो फिर उससे जो मिक्सिंग करोगे वो भी अच्छी साउंड नहीं करेगी, क्योंकि भाई मिक्स उसी चीज़ को तो हम कर पाएंगे जिसको हम सुन पाएंगे। अब तुम अपने headphone में जो सुन रहे हो उसी को तुम शाश्वत सत्य मान के मिक्स कर रहे हो कि भाई यही बढ़िया सबसे साउंड है, और उसके हिसाब से तुमने बढ़िया मिक्स कर दिया, लेकिन वो headphone सही सुना ही नहीं रहा है। तो फिर जब वो तुम्हारा गाना दूसरे के स्पीकर पे बजेगा, दूसरे के छोटे ईयरफोन में बजेगा, जिसमें बजेगा, उसमें अच्छा साउंड नहीं आएगा, तो वो आदमी थोड़ी समझेगा ये बात कि भाई इस आदमी ने लो बजट के इक्विपमेंट से बढ़िया मिक्सिंग करने की कोशिश की है तो हम इसको तारीफ करें। नहीं, उनको मतलब नहीं है, उनको ये मतलब है कि भाई अच्छा साउंड कर रहा है तो बढ़िया, नहीं तो तो अच्छा headphone लोगे तो उससे फ़ायदा ये भी होगा कि खुद भी डीमोटिवेटेड नहीं होगे कि यार मैं तो अच्छा मिक्सर ही नहीं हूँ। कई लोगों को ये लगने लग जाता है कि भाई मैं तो अच्छा मिक्सर ही नहीं हूँ, मैं तो अच्छी मिक्सिंग नहीं कर पाता क्योंकि मेरे साउंड ही नहीं अच्छे करते। लेकिन कारण ये होता है कि वो तो अपनी मेहनत पूरी कर रहे हैं, लेकिन जो उनका headphone है या फिर जो भी वो इक्विपमेंट काम में ले रहे हैं वो उनकी सहायता उतनी नहीं कर रहा है। अब कई लोग बोलते हैं कि भाई इक्विपमेंट को समझ सकते हो अपने को और हर किसी इक्विपमेंट पे मिक्स कर सकते हो, बिल्कुल सही बात है, लेकिन बिगिनर आदमी जो है वो इक्विपमेंट को समझने में उसको बहुत टाइम लग जाएगा। तो स्टार्टिंग में अगर पैसे हैं, बजट है, कर सकते हो इकट्ठे, और एक बढ़िया तेरह चौदह हज़ार रुपये का headphone लो मस्त, और उसमें करोगे तो बढ़िया साउंड आएगा भाई स्टार्टिंग में, और थोड़ा कॉन्फिडेंस बिल्डअप होगा कि हाँ भाई इस पर जो मैं सुन रहा हूँ वो और कहीं भी मस्त सुन रहा है और मैं बढ़िया मिक्सिंग कर पा रहा हूँ, मुझे समझ में आ रही है भाई चीज़ें कि पेनिंग ये इधर बज रहा है उधर बज रहा है, सब कुछ मतलब समझ रहे हो क्या मैं बोलना चाह रहा हूँ। मेरी भावनाओं को अगर तुम समझ गए हो तो बहुत अच्छी बात है, नहीं समझे हो तो समझाओगे अगली वीडियो जो बनाऊंगा मैं जब वो मेरे पास headphone आ जाता है। तो भाई लोगों आज की वीडियो उस भाई के लिए डेडिकेटेड, नाम तो मेरे को याद नहीं है, देखो कोई बात नहीं भाई, तुम्हारे लिए चुम्मा, नाम नहीं याद है उससे नाराज़ मत होना मेरे से, है ना। तो headphone ले अगर होम स्टूडियो में हो, लेकिन अगर अकाउस्टिकली ट्रीट करा सकते हो तो कोई भी, कोई भी Studio Monitor ले सकते हो, लेकिन रूम को सबसे पहले तुम्हें अकाउस्टिक ट्रीटमेंट कराना पड़ेगा। स्पेशली प्रॉब्लम आती है बेस की। तुम अगर वो सोचो कि वो फॉर्म से जो आते हैं ना, वो अमेजोन पे अकाउस्टिक फॉर्म वो चिपका दोगे उससे होगा, नहीं होगा भाई। वो सिर्फ हाई फ्रिक्वेंसी को ही ट्रीट कर पाएंगे, बेस फ्रिक्वेंसी को कंट्रोल कर पाना बड़ा मुश्किल है भाई, रूम में बहुत मुश्किल है। और बेस ही सबसे इनएक्यूरेट हो जाती है अगर रूम अकाउस्टिक ट्रीट नहीं है तो। तुम सोचोगे कि तुम्हारे रूम में जो बेस बज रही है वही सही है, और उसको फिर ले जाके बड़े स्पीकर पर सुनोगे तो हो सकता है कई बार बेस बहुत ज़्यादा सुनाई दे या बहुत कम सुनाई दे। तो बड़ी समस्या है इसमें और बड़ा ट्रीटमेंट कराना पड़ता है अगर स्पीकर ले रहे हो तो। तो अगर नहीं करा सकते ट्रीटमेंट तो क्या लेना है, headphone, वो भी कौन सा, ओपन बैक तो रहेगा बढ़िया, लेकिन अगर एक ही ले सकते हो तो फिर लेना एक बढ़िया वाला क्लोज बैक। तो भाई लोग आज की वीडियो में इतना ही, और जैसा मैं कहता हूँ बीट बनाते रहो और मजे करते रहो। चलता हूँ।